हरियो, दोस्तो स्वागा थे आपका Free Study by लोधी सर के YouTube चैनल पर दोस्तो आज हम आपको लेकर किया हैं Class 10th कक्छा 10 मी की Social Science और बहुत ही important topic आज हम आपके सामने लेकर किया हैं दोस्तो इसके पहले हम एक वीडियो Class 10th की Social Science जो NCIT की बरतमान समय में चल रही है इसका वीडियो अप्लोड कर चुके हैं जिसमें हमने आने वाले सभी बिकल्पों को लगभग जो important हैं इनको हमने बताया है वो हमारा part first है आप उसे हमारी playlist में जा करके दोस्तो देख सकते हैं आज हम आपको लेकर किया है Class 10th की Social Science में सभी महत्तपूर जो रिक्तिस्थान है इसका part 2 हम नाम देंगे क्योंकि students आपको Social Science में या हम कहें किसी भी विसाय में जो 80 अंक के total paper होना है यहां से आपके लिए 32 संक के 32 मार्स के रिक्तिस्थान, सैजोडिया, सत्तासत और बिकल्प एक सब्द में उत्तर आदिए आना है दोस्तो हम उसी की तैयारी यूटूब के माध्यम से आपको करवा रहा है एक अपील है यदि आप हमारे चैनल पर पहली वार आए है तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें दोस्तो साथ में एव एकन पर किलिक करें ताकि सबसे पहले नोटिफिकेसन आपको मिलता रहा है द देखते हैं स्ट्वेंट्स जो यहां फरस्ट रिक्तिस्तान है इसमें कह रहे हैं संपून उत्री मैदान खालिस्तान मिर्दा से बना है तो जैसा कि आपको पता होगा स्ट्वेंट्स की जो उत्री मैदान है मुकता है इसमें उत्री मैदान में उत्तर की और मतलब हमाले से निकलने वाली जो नदिया है वो कौनसी मिट्टी बहा करके लाती हैं, ज़रूर मिट्टी बहा करके लाती हैं। तो इसका सोही आंसर क्या हो जागा। अगला सेकंड देखते हैं, कह रहे हैं, सेकंड कह रहे हैं, देश के छेतरफल का लगभग कितने प्रतीसत हिस्सा पठारी है, तो यहां आपको पठार ध्यान रखना है, भारत की 100% में, 27% हिस्सा जो है, भारत की कुल छेतरफल का, यह कैसा है, पठारी है, मतलब पठार है, ठ तो भारत में विस्तु की सारी जो जेव उपजातियां हैं इनकी 8% जनसंख्या भारत में पाई जाती है। जल एक कैसा संसाधन है तो यहां क्या आजएगा स्टुदेंट्स यहां पर आजागा नवी करणी है। तो यहां आपको कहना है तीसरा इस्थान है तीसरा इस्थान है कोईला उत्पादन में भारत का। अगला क्या रहे हैं स्टुदेंट्स टाटा आइरन एंड इस्टील कमपनी जमसेदपुर में है यह और जमसेदपुर किस राज में आता है स्टुदेंट्स तो जमसेदपुर आता है जारखंड में ठीक है। अगला नौमा देखते हैं कहरा हैं देश की पहली रेल-गारी तो आपको याद रखना है यह मुमबई और थान—बीट चलाए गया थी, कहँ के बार now थान भी लखाता है तो थाना भी सही है। और यह आप थाड़े लेखती हूँ तो थाड़े भी सही है, यहाँ देश की पहली रेल गाली चलाई गई थी भारत में, अब हम देखते हैं स्ट्वेंट्स एकाई दो में भारत और समकारिन इतिहास की कुछ इंपोर्टेंट रेकते स्थान, तो दसमा पढ़ते हैं, किरें स् यहाँ गठन हुआ था, United Kingdom of Great Britain का गठन हुआ था, ठीक है, कब हुआ था, 1707 में एगलेंड और स्कार्टलेंड के बीच, इनका संग बनाता, ठीक है स्ट्वेंट्स अगला देखते हैं, ग्यार्मा क्या कह रहे हैं, तो ग्यार्मा में स्ट्वेंट्स कह रहे हैं, कि जनवरी 18 1871 में बरसाई में हुए एक समारु में प्रसाकी राजा बिलियम प्रत्रम को खालिस्तान का समराट घोसित किया गया, तो यहाँ आपको क्या भरना है, जर्मिनी, जर्मिनी का समराट घोसित किया गया था, ठीक है स्ट्वेंट्स, बार्मा देखते हैं, इसमें क्या कह रहे ह मार्च 1919 में बंबई में एकugit kya गया किसका रोलैट एक्टÜंट ये मार्च 1919 में ही आया था रोलैट एक्ट सरग सिड्नी रोलैट की अध्याक्षिता में नो अपील, नो बकील, नो दलील वाला ये नियम अगला देखती इस्ट्वेंट्स जो तेर्मा है इसमें कह रहे हैं असहयोग खिलाफत आंदूरन मतलब ये एक साथ ही चलेती लगभग तो असहयोग और खिलाफत आंदूरन इस्ट्वेंट्स ये कब सुरू हुआ तो यहां आपको लिखना है जनवरी 1921 असहयोग और निसयात हो जाने वाले हैं इस्ट्वेंट्स और एक आप हम पर थोड़ी सीकरपा करें इस वीडियो को लाइक कर दें बहुत महनत लगती है बनाने में चाहें तो आप सब्सक्राइब कर लें और इस आप मारी हेल्प करना चाहें तो प्लीज इस वीडियो को अपने दोस्तो जरूर देखें सभी important questions और सभी अध्यायों के गड़त में हमने लगा दिये हैं वीडियो आप मारी प्लीज में जाकर करके देख सकते हैं चौदमा परते हैं स्ट्वेंट्स तो चौदमा में क्या कह रहे हैं 1850 में यूरूप के ताकतवर देशों की जो बैठा कुई तो यह यह कहां हुई थी तो यह हुई थी वरलेन में जर्मनी की रास्तानी कहां हुई थी यह बरलेन में हुई थी ठीक है स्ट्वेंट्स पंदरमा देखते हैं इसमें कह रहा है कपास इसको इंगलिस में काटन कहते हैं तो यह कपास या जो काटन था यह खालिस्तान का पहला प्र तो इनका नाम आता है, बहुत important इस्टुएंट्स, तो ये मारबाड़ी जो साई थे, इनका नाम आता है, सेठ होकुम चंद, ठीक है, ये हाँ, आपको समझ में नहीं आ रहा हूँ, सेठ होकुम चंद, ये मारबाड़ी क्या थे, ब्यापारी थे, ठीक है तो ये कितने हो गए, सोला हो गए, अगला देखतें स्टुएंट्स, सत्रमा, तो इसमें क्या कह रहे हैं, सत्रमा को पढ़ते हैं, कह रहे हैं स्टुएंट्स, सत्रा आपसन में, हाँ, अब आपको देख रहा होगा, बिल्कुल क्लीन, तो स्टुएंट्स, सत्रमा आपसन में, कह रहे हैं, एक लं चीनी सबसे बड़ा राश्त नतर था एक लंबी अर्शी तक मुद्रस सामगरी मतलब चपी हुई सामगरी का ठीक स्टुएंट्स फिर देखते हैं अठार्मा कॉस्चन तो अठार्मा कॉस्चन में स्टुएंट्स क्या कह रहा हैं पस्चिमी सैली के स्कूलों की जरूरतों को करने वाला खालिस्तान प्रेंट संस्कृति का नया केंदर बन गया तो यहां चुकी चीन ही आ गया तो यह चीन का ही एक सहर था नया जो केंदर बन गया था इस सहर का क्या नाम है संगाई यह चीन का सबसे बड़ा सहर है क्या संगाई अब हम देखते स्ट्वेंट से काई तीन देखते हैं, 19 मा, इसमें क्या कह रहा है, 19 मा कह रहा है student कि जो Belgium है, ये खारिस्तान का एक छोटा सा देश है, तो Belgium तो देश ही है, तो हमें महादीप यहां लखना होगा, तो ये Europe महादीप का क्या है, एक छोटा सा देश है, क्या Belgium, Europe महादिप में आता है ठीक है, Belgium कहां का देश है? Europe महादिप का, 20 मा कह रहा है स्रीलंका में गरह युद्ध की समाप्ती किस बर्स में हुई थी स्रीलंका में जो गरह युद्ध की समाप्त हुआ था, यह हुआ था 2009 में, ठीक है? तमिलोर सिहलियों के बीच में फिर 21 मा देखते हैं, गरह युद्ध आप जानती हुँ, देश के ही देश में यदि दो जातियों के, दो बर्ग बिसेश के लोग अपनी मांगों को ले करके, यदि लड़ने लगें या एक तरब सरकार हो जाए, या एक तरब बर्ग बिसेश के लोग हो जाए, तो ऐसी इस्तिती को हम क्या कहते हैं, गरह युद्ध कहते हैं ठीक हिस्ट्वेंट, 21 मा देखते हैं 21 मा में क्या कह रहे हैं 22 भासाओं को भारती सम्मिधान की कौनसी इन सूची में रखा गया है, तो यहां इस्ट्वेंट ध्यान रखें कि भारती सम्मिधान की 8 में इन सूची में 22 भासाओं को माननेता दी गई है, कभी प्रसना जाए कि भारती सम्मिधान में कितनी भासाओं को माननेता दी गई है, तो 22 भासाओं को अगला देखते हैं अगला देखते हैं अगला देखते हैं तेईसमा है खालिस्तान पर आधारत सामाज एक विभाजन सिर्फ भारत में ही है क्या कह रहा है स्टुएंट खालिस्तान पर आधारत सामाज विभाजन करण के खिलाफ क्योंकि यहाँ पानी निजी हाथों में सोब दिया गया इसलिए लोग सलकों पे आ गया गया बोली भीया में लोगों ने पानी के निजी करण के खिलाफ एक संगर्स चलाया 25 देखते इसमें कह रहा है नागरेकों का प्रतिने धी चुनने का अधिकार मतलब न अगला देखते हैं 26 मा एक प्रजातांत्रिक सरकार खालस्तान के लिए उत्तरदाई है तो यह जनता के लिए उत्तरदाई होती है सरकार जनता की भलाई के लिए जनता के बिकास के लिए सरकार को जनता के कल्यान कारी कारे करना ही होते हैं प्रजातांत्रिक सरकार को तो यह के लिए उत्तरदाई होती है ठीक है अगला 27 मा देखते हैं तो 27 में कह रहा है निस्चित रूप से सुधारों के मामले में खालिस्तान की महत्पूर्ण भूमिका है तो सुधारों के मामले में स्ट्वेंट कानून की महत्पूर्ण भूमिका है कानून से ही निस्चित रूप स किसी देश की एक वित्तिवर्स की राष्टिय आय में उस देश की जनसंख्या से भाग दे करके ग्याप की जाती है, तो ओसाताय को परतिव्यक्तिया भी कहा जाता है, ठीक स्ट्रेंट्स, अगला देखते हैं, अर्थवस्था को कितने चेत्रों में बिभाजित किया गया है, अर्थवस्था को तीन चेत्रों में बिभाजित क्या गया है, प्रात्मेक चेत्र, दुतियक चेत्र, तरत्यक चेत्र, ठीक स्ट्रेंट्स, अगला तीसमा देखते हैं, तीसमा क्या कह रहा है, सो सहता समूह में सदस्यों की अधिक्तम संख्या कितनी होती है, तो जो भी सो सह अगला कहते हैं विभर्न देशों में उत्पादन करने वाली कंपनियों को खालिस्तान कहा जाता है तो ऐसी कंपनिया जो दो यदो से अधेक या कई देशों में उत्पादन कारे कर रही होती है अफनी फैक्ट्रीज वगरा लगा रही होती है ऐसी कंपनियों को बहु रास्ति ये कमपनिया कहते हैं और इनिकों कहते हैं MNC Multi-National Companies, जिनका प्यापार रिस्तार दो या दो से अधेक देशों में फैला होता है, या बहुत से देशों में फैला होता है, अईसा भी हम कह सकते हैं, ऐसी कमपनियों को बहुरास्टी कमपनिया कहते हैं, फिर स्ट्वेंट्स 35 मा लगा होता है। यहां इस्टुएंट्स जो आई है लास्ट का इसका मतलब ही है इंडस्ट्रियल और इंडस्ट्रियल मतलब वध्यों में जिनका निर्माण हुआ है। यदि ये मानक हैं ये पूररूप से सुद्ध हैं तो इन पर इसाई का चिन या मारका लगा रहता है जो उ बिर्जीव वस्तिवों से बने होते हैं एसे संसाधनों को हम अजेव संसाधन कहते हैं, कौन सा 33 मा में, ठीक है, 34 मा क्या कह रहे हैं, 34 मा कह रहे हैं, कर्तन दहन प्रणाली को 36 गड़ में खालिस्तान कहा जाता है, ठीक है, अब हम 35 मा देखते हैं, 1850 में यूरोप की ताकतवर देशों की जो बैठक हुई तो यूरोब की ताकतवर देशों की बैठक कहा हुई इस्ट्वेंट तो यह हुई बरलिन में ठीक है 1885 में यूरोब की ताकतवर देशों की बैठक कहा हुई बरलिन में अगला स्ट्वेंट 36 मा देखते हैं भारत में खालिस्तान सरकार ज्यादा स बस्तौ मगा पोधे तो आप जानते हैं पोधे ही प्राथ में को उत्पादक कहलाते हैं तो बन क्या है तो बनों को हम खिचते हैं प्रात में उत्पादक हैं कौन बन ठीक है स्ट्वेंट्स उन्तीसमा देखते हैं ए स्ट्वेंट्स उन्तालीसमा देखते हैं तो उन्तालीसमा में क्या कह रहे हैं गालीसिया में कुलीनवर्ग खालिस्तान भासा बोलता था गालीसिया में कुलीनवर्ग कौनसी भासा बोलता था, पोलिस भासा, कौन सी भासा बोलता था, पोलिस भासा, बोलता था, ठीक है श्टुएंट, अगला देखते हैं, 40-्मा, इसमें क्या कहरा हैं स्टुएंट, 40-मा में कहरा हैं, आफ्रिका में 1890, अ अफ्रिका में 1890 के दसक में, खालिस्तान नाम वीमारी तेजी से फैल गई तो इस बीमारी को students याद करने ही रिक्तस्थान आना ही है तो कौनसी बीमारी अफ्रिका में 1890 के दसक में फैली तो इस बीमारी का नाम है render paste क्या नाम है students render paste Students अगला देखते हैं अगला जो है 41 41 नंबर का इसमें क्या कह रहे है students तो इसमें कह रहे है मनरेगा के अंतरगत सरकार द्वारा एक बरस में नियूनतम कितने दिन का रोजगार प्रदान किया जाता है तो students यहां आपको लेखना है कभी भी मनरेगा के अंतरगत मजदूरों को एक बित्ती बरस में जो कारे दिया जाता है इसमें आपको हमेशा 100 दिन लेखना है 100 दिन का रोजगार दिया जाता है ठीक इस्टवेंट्स आप समझ गा हूंगे अगला हम देखते इस्टवेंट्स 42 मा तो 42 में क्या कह रहे हैं 1801 में Ireland को बलपूरबग खालिसतान में सामिल कर लिया गया तो यहां इस्ट्वेंट्स आपको क्या लिखना है United Kingdom हम साइट में इसको UK भी लख सकते इस्ट्वेंट्स लेकिन आप लोग क्या लखें हिंदी में लखें United Kingdom में सामिल कर लिया गया 1801 में Ireland को ठीक है यह अंग्रेजियों द्वारा बनाया गया एक संगता United Kingdom तेतालिसमा है कह रहे हैं जन्मत निर्माण में खालिस्तान महत्पून भूमी का निभाते हैं तो इस्ट्वेंट्स जन्मत निर्माण में जो राजनेतिक दल होते हैं आप यहां पूरा लिखना राजनेतिक दल महत्पून भूमी का निभाते हैं ठीक है इस्ट्वेंट्स आगला देखते है जो 24 मा है, इसमें कहा रहा है, खालिस्थान, रण की लागत, रण का बोज बढाती है. तो यदि आप अधिक्तम रण की लागत लगा, रण का बोज बढाती है. यह अगला देखते हैं, 45 यसमें क्या कह रहा है? तो 45 में कह रहे हैं, 3 चोथाई धरातल खारिस्तान से धखा हुआ है तो यह 3 चोथाई यह 61 परसेंट जो प्रत्वी का हिस्सा है, यह जल से धखा हुआ है तो यहाँ आपको क्या भर देना है जल 46 मा है, 18 मी सतापदी के अंत तक प्रेश खारिस्तान से बनने लगे थी ग्रेट ब्रिटेन दो प्रमोख पंथों में बेकार तरह से बटा हुआ था ठीक है दो पंथों में बटा हुआ था ग्रेट ब्रिटेन अगला है 48 मा इसमें क्या कह रहे हैं बस्तूओं वासेबाओं का क्राय विक्राय तो आप खुद बताओ बस्तूओं वासेबाओं का क्राय 70 ESB के आसपास छपाई की तकनिक लेकर कहां आए, तो यहां आपको कहना है जापान लेकर आए ठीक है, यह सान यदी 767-770 ESB के आसपास लेका मेले तो तकनिक कहां लेकर आए, जापान लेकर आए पचासमा देखती स्ट्वेंट्स, इसमें कह रहे हैं इक लेंड में पैनी चैप बुक्स या एक पेसिया किताबें बेचने वालों को क्या कहा जाता था तो student'S इनको कहा जाता था chapman ठवारत में लागु किया गया तो यहां आपको संधयान रखना है 1888 में अठारा सो अठार में बरना की उलर प्रेसेक्ट लागू किया गया भारत में अपनी सराज सभा में इस आप याद रख सकते हो त्रेपनमा कह रहे है पारम पर एक चीनी किताब खारिस्तान सैली में किनारों को मूड़ने के बाद मिला कर बनाई जाती थी उस सैली का नाम है स्ट्ट्वेंट्स एकार्डियन क्या नाम है एकार्डियन यदि ये आपको याद नहीं होते हैं तो आप इनको इस वीडियो को दो से तीन वार देख लेए तो ये निस्यत रूप से आपको मैमोराइज हो जाने वाले है एकार्डियन सैली ठीक है चौएनमा देखते हैं इसमें चौएनमा में क्या कह रहे है है 1448 में गोटेणवर्ग ने जो पहली पुस्तक चापी थी गोटेणवर्ग ये प्रेश का जनक आके इसने जो पहली पुस्तक चापी थी इस वरे 1440 के बास से अगला पच्पन मा कह रहा हैं केसरी समाचार पत्र का प्रकासन किस ने किया था तो स्टुएंट्स यहां आपको ध्यान रखना है बाल गंगा धर तिलक ने किया था केसरी समाचार पत्र का प्रकासन दोस्तों आज इतना ही पच्पन रिक्तिस्थान हमने आपको बताए वीडि सही जूडियां सत्त सत्त को लेकर की आएंगी इस ट्रेंट साब प्लीज हमारी मदद करें इस चैनल को सब्सक्राइब करें और यदि आप हमारी हेल्प करना चाहें तो प्लीज इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ स्टेडी गुरूप में सेर जरू करें मिलते हैं अंगल